तो गाइस मैं आपको बता दूं कि इस जेपी गंगा पाथवे के डिले होने का मेन कारण ये जेपी सेतु के पास चल रहे काम का होना को रोड के दोनों साइड बनाया जा रहा है और यहाँ आप देख भी सकते हैं इसका भी काम तेजी से पूरा किया जा रहा है। सीधा आपको lct ghat के पास लेकर चलता हूँ और वहाँ के काम को भी दिखा देता हूँ। Hey guys, welcome back to the channel. एक बार फिर से मैं हूं आपके साथ अमन और यार काफ़ी टाइम हो गया है पर अभी तक patna marine drive के इनॉग्रेशन की कोई अपडेट नहीं मिल पा रही है। पहले खबर थी कि 4 जून को इनॉग्रेशन हो जाएगा, फिर 11 जून को फाइनल हुआ, पर अब इसके उद्घाटन को कुछ टाइम के लिए एक्सटेंड कर दिया गया है। तो आइए आज मैं आपको वो सब कुछ बताऊंगा जिसके कारण इस गंगा एक्सप्रेसवे के इनॉग्रेशन में डिले हो रहा है। तो गाइज़ वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो गाइज़ अभी मैं हूं अटल पथ फेज़ 2 पर और आप यहां देख सकते हो इधर काम पूरी तरह से कंप्लीट कर लिया गया है। बस कहीं कहीं थोड़ा बहुत काम चल रहा है, जैसे साउंड बैरियर लगाने का, लाइट्स वगैरह को चेक करने का काम किया जा रहा है और कुछ काम आगे आपको देखने को मिलेगा। तो आइए मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। तो जैसे आप मरीन ड्राइव के पास पहुँचेंगे तो यहाँ आपको कुछ काम होता हुआ दिखाई देगा और ऊपर आपको साइन बोर्ड भी लगा हुआ दिखाई दे रहा होगा। यहाँ तो इसके हालत ख़राब हो गई है, लगता है I think connection में कुछ प्रॉब्लम होगा। तो खैर चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि इस मरीन ड्राइव का अब कितना काम बचा है और पटना वासियों को अब और कितना वेट करना पड़ेगा इस एक्सप्रेसवे पर सफ़र करने के लिए। तो आइए मैं ये सब कुछ आपको बताता हूँ, इनफैक्ट आपको दिखाता हूँ। तो चलिए चलते हैं। तो गाइज़ मैं आपको बता दूं कि इस जेपी गंगा पाथवे के डिले होने का मेन कारण ये जेपी सेतु के पास चल रहे काम का होना है। एक्चुअली आप देख सकते हो इस जेपी सेतु और इस रोड के बीच डिस्टेंस बहुत ज़्यादा नहीं है और ओवरलोड गाड़ियों के आने से इसे नुकसान भी पहुंच सकता है। इसी वजह से यहाँ 5.5 मीटर का हाइट गेज बनाए जा रहे हैं, जिससे ओवरलोड गाड़ियों का आना जाना नहीं हो पाएगा। इसके अलावा जेपी सेतु के पिलर की सेफ्टी के लिए यहाँ कंक्रीट के क्रैश बैरियर भी बनाए जा रहे हैं। और गाइज आप देख सकते हो यहाँ इसी जगह पर हाइट गेज को लगाया जाएगा और सामने भी आप देख सकते हैं। और ये रहा हाइट गेज जिसे लगाया जाना है, तस्वीरें आप देख सकते हो। और मैं आपको बता दूं कि ये जो आप हाइट गेज देख रहे हैं इसे गंगा पथ पर इस ब्रिज के दोनों तरफ लगाए जाएंगे, यानी कुल 8 हाइट गेज लगने वाले हैं। और जब तक ये लग नहीं जाते तब तक इस गंगा पथ पर ट्रैफिक चालू नहीं किया जाएगा और इसे पूरा होने में I think अभी 1 से 2 दिन का समय और लगेगा। साथ ही यहाँ प्लांटिंग का भी काम कर लिया गया है, इसके अलावा भी यहाँ कुछ काम किए जा रहे हैं, आइए वो भी मैं आगे आपको दिखा देता हूँ।
तो यहाँ आप देख सकते हैं इस साइड भी एक और लेन बनाने का काम चल रहा है। जहाँ तक मुझे पता है I think यहाँ फुटपाथ और बसवे रूट बनाए जा रहे हैं और इस रूट पर इलेक्ट्रिक बसें भी चलाई जाएंगी। और इस लेन को रोड के दोनों साइड बनाया जा रहा है और यहाँ आप देख भी सकते हैं इसका भी काम तेजी से पूरा किया जा रहा है। कुछ दूर तक सॉइल फिलिंग का काम किया जा चुका है और कुछ जगहों पर सॉइल फिलिंग का काम चल रहा है। तस्वीरें आप देख सकते हैं। और गाइस कुछ दूर बढ़ने पर आपको यहाँ WMC का काम भी होता हुआ दिखेगा और काम जिस रफ्तार से किया जा रहा है उसे देखकर तो यही लगता है कि एक सप्ताह के बाद आपको ये लेन भी कंप्लीट देखने को मिल जाएगी। तो गाइस lct ghat का क्या अपडेट है, अगर वो देखना चाहते हैं आप तो बने रहिए मेरे साथ। मैं सीधा आपको lct ghat के पास लेकर चलता हूँ और वहाँ के काम को भी दिखा देता हूँ। तो सामने ये वाला रास्ता आपको lct ghat के तरफ लेकर चला जाएगा। तो आइए कितना काम हुआ है उधर वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ सॉइल फिलिंग का काम हो गया है, कुछ दूर तक रेड स्टोन मिक्सचर भी बिछाए जा चुके हैं, लेकिन मेन काम उस साइड चल रहा है। आइए आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ ये रहा lct ghat पर चल रहे काम का अपडेट। यहाँ रोड बनाने का काम काफ़ी तेज़ी से पूरा किया जा रहा है। तो देख सकते हैं आप यहाँ WMC का काम किया जा रहा है और इसके ऊपर रोड रोलर भी चलाए जा रहे हैं, आप देख सकते हो। तो ऐसा लग रहा है कि सरकार का ऑर्डर है कि इसे भी जल्द से जल्द कंप्लीट कर लिया जाए, इसके बाद ही उद्घाटन होगा। I am not sure but लग तो ऐसा ही रहा है, क्योंकि आज बरसात भी अच्छी खासी हो रही है और आने वाले कुछ टाइम बाद बारिश का मौसम भी स्टार्ट हो जाएगा। तो इससे पहले काम पूरा कर लेना है। तो let's see क्या होता है। और यहाँ आप टोल प्लाजा के काम को भी देख सकते हैं। ये भी एक कारण है डिले होने का, क्योंकि इसका भी कुछ कुछ काम बचा हुआ है। बाकी इससे आगे का काम लगभग 99% कंप्लीट है, बस इसे सजाने संवारने का काम चल रहा है। ज़्यादा वीडियो मैं लंबा नहीं खींचूंगा, तो एक छोटी सी क्लिप दिखा देता हूँ जहाँ जहाँ ये काम चल रहा है, आप उसे भी ज़रूर देखिएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगली बार फिर से यहाँ की नई अपडेट के साथ मिलूंगा आपसे। तब तक के लिए वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा भाई। तो मिलता हूँ फिर एक नई जगह की अपडेट के साथ, तब तक के लिए thank you so much guys.